नमस्कार दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा बारह का जो लास्ट चैप्टर है, मोटर को लगाना, उसके वन लाइनर क्वेश्चन आंसर और Objective Type क्वेश्चन। सबसे पहले हम एक लाइन वाले क्वेश्चन आंसर पढ़ेंगे, उसके बाद Objective Type क्वेश्चन के बारे में पढ़ेंगे। इसमें हम Single Phase Ac Motor के क्वेश्चन आंसर देखेंगे। इस इस वीडियो के अंदर हम Single Phase AC जो मोटर होती है उसके क्वेश्चन आंसर के बारे में जानेंगे। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, एसी मोटर क्या होती है? तो एसी मोटर क्या होती है? वह वैद्युतिक मशीन जो एसी से प्रचलित होकर यांत्रिक ऊर्जा पैदा करती है, एसी मोटर कहलाती है। जो एसी सप्लाई से चलती है वो एसी मोटर, और जो डीसी से चलती है वो डीसी मोटर कहलाती है। सभी मोटरें विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट करती है। सेकंड क्वेश्चन है इसमें, एसी मोटर का वर्गीकरण किस प्रकार किया जाता है? तो इसका चार आधार पर वर्गीकरण किया जाता है। इसमें फर्स्ट है अकॉर्डिंग टू वर्किंग प्रिंसिपल, मतलब कार्य सिद्धांत के अनुसार। सेकंड है इसमें फेज के अकॉर्डिंग, अकॉर्डिंग टू फेज मतलब फेज के अनुसार। थर्ड है इसमें गति के अनुसार, अकॉर्डिंग टू स्पीड। और लास्ट है इसमें बनावट के अनुसार, according to construction. Next question है इसमें कार्य सिद्धांत के अनुसार एसी मोटर कितने प्रकार की होती है? कार्य सिद्धांत के अनुसार एसी मोटर दो प्रकार की होती है। फर्स्ट है इसमें सिंक्रोनस मोटर, जिसको तुल्यकालिक मोटर बोलते हैं हिंदी में, और सेकंड है इसमें इंडक्शन मोटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डायरेक्ट ऑनलाइन डीओएल स्टार्टर क्या होता है? तो डीओएल स्टार्टर क्या होता है? सामान्यतः पाँच अश्व शक्ति तक की स्पाइरल केज मोटर को स्टार संयोजन में चलाने के लिए डीओएल स्टार्टर प्रयोग किया जाता है, क्योंकि इस स्टार्टर में लाइन वोल्टेज को कम नहीं किया जाता, इसलिए इसका नाम डीओएल या डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टर रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें fifth, split phase induction motor में यदि स्टार्टिंग वाइंडिंग को विसंयोजित न किया जाए तो क्या होगा? इससे क्या होगा? अधिक गर्म होकर स्टार्टिंग वाइंडिंग जल सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, स्प्लिट फेज इंडक्शन मोटर की घूर्णन दिशा कैसे परिवर्तित की जा सकती है? तो इसका आंसर होगा, मोटर की स्टार्टिंग अथवा रनिंग वाइंडिंग के संयोजन की दिशा परिवर्तित करके मोटर की घूर्णन दिशा परिवर्तित की जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्प्लिट फेज इंडक्शन मोटर्स किन किन कार्यों के लिए प्रयोग की जाती है? तो इसका आंसर है, यह मोटर सामान्यतः वन बाई टू अश्व शक्ति तक की क्षमता में बनाई जाती है और इनका उपयोग छोटे pump, grinding machine, buffing machine, पंखे, washing machine, wood working machine आदि में किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, कैपेसिटर मोटर्स कितने प्रकार की होती है? तो कैपेसिटर मोटर तीन प्रकार की होती है। फर्स्ट है इसमें capacitor start induction motor, second है इसमें स्थायी कैपेसिटर इंडक्शन मोटर और थर्ड है इसमें capacitor start capacitor run induction motor. Next question है, किसी कैपेसिटर मोटर की घूर्णन दिशा कैसे परिवर्तित की जा सकती है? किसी कैपेसिटर मोटर की घूर्णन दिशा कैसे परिवर्तित की जा सकती है? इसका आंसर होगा, कैपेसिटर मोटर की घूर्णन दिशा बदलने के लिए उसकी किसी एक वाइंडिंग के संयोजनों को परिवर्तित कर देना पर्याप्त होता है। जो उसकी वाइंडिंग के जो कनेक्शन होते हैं उनको चेंज करके हम कैपेसिटर मोटर की घूर्णन दिशा बदल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, स्प्लिट फेज तथा कैपेसिटर मोटर के टॉर्क्स में क्या अंतर होता है? तो इसका आंसर होगा, कैपेसिटर मोटर का टॉर्क स्प्लिट फेज मोटर के टॉर्क से 2.5 से 4.5 गुना अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, शेडेड पोल मोटर कैसे होती, कैसी होती है? तो इसका आंसर है, इस प्रकार की मोटर में एकल फेज यानी Single Phase को दो भागों में विभक्त करने के लिए प्रत्येक मुख्य पोल के बाद एक छोटा पोल मुख्य पोल के तिहाई आकार का होता है, जिसे छाया ध्रुव शेड पोल कहते हैं। छाया ध्रुव की वाइंडिंग शॉर्ट सर्किट की हुई होती है। इस प्रकार की शेडेड पोल मोटर होती है। नेक्स्ट है इसमें, यूनिवर्सल मोटर की घूर्णन गति को कैसे नियंत्रित किया जाता है? तो इसका आंसर होगा, मोटर के श्रेणी क्रम में बाह्य रियोस्टेट लगाकर अथवा फील्ड वाइंडिंग में से तीन चार टैपिंग्स निकालकर इसकी घूर्णन गति को घटाया जा सकता है, परंतु घूर्णन गति बढ़ाया नहीं जा सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टेपर मोटर क्या होती है? स्टेपर मोटर क्या होती है? जिस मोटर को एक घूर्णन के किसी अंश जैसे सिक्सवे या बारहवें, चौबीसवें या तीसवें आदि के लिए प्रचलित किया जाता है वह स्टेपर मोटर कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, रिपल्सन मोटर में क्या-क्या विशेषता होती है? तो इसकी विशेषता क्या-क्या होती है? इसका स्टार्टिंग टॉर्क अधिक और स्टार्टिंग धारा कम होती है। घूर्णन गति बढ़ाने पर टॉर्क भी बढ़ जाता है। इसका उपयोग क्रेन आदि में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिपल्सन मोटर कितनी अश्व शक्ति तक बनाई जाती है? तो इसका आंसर होगा एक बटे दस अश्व शक्ति से बीस अश्व शक्ति तक बनाई जाती है। जो रिपल्सन मोटर होती है वो एक बटे दस अश्व शक्ति से बीस अश्व शक्ति तक बनाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, मिक्सर ग्राइंडर में कौन सी मोटर प्रयोग की जाती है? तो हमें पता है मिक्सर ग्राइंडर में यूनिवर्सल Ac Motor का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत पंखों में किस मान के संधारित्र प्रयोग किए जाते हैं? जो विद्युत पंखे होते हैं उनमें किस टाइप के कैपेसिटर प्रयोग किए जाते हैं?
एक पॉइंट पाँच से दो पॉइंट पाँच माइक्रोफेरड तक के मान के संधारित्र प्रयोग किए जाते हैं। जो कैपेसिटर होते हैं उनकी रेंज एक पॉइंट पाँच से लेकर दो पॉइंट पाँच माइक्रोफेरड तक के यूज में किए जाते हैं, लिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, स्टार्टर में द्विधात्विक पत्ती बाईमेटेलिक स्ट्रिप का क्या उपयोग है? इसका क्या उपयोग है? उपयुक्त उष्मक तंतु के साथ द्विधात्विक पत्ती का उपयोग ओवरलोड रिले के रूप में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको एक पंखा मोटर में प्रवाहित धारा का मान ज्ञात करना है, इस मापन के लिए कौन सा उपकरण चाहिए? पंखे में करंट का मान मापने के लिए चल लोहा धारा मापी यानी जीरो से पाँच एम्पियर तक का प्रास वाला उपकरण यूज में लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, यदि आपूर्ति वोल्टेज को निर्धारित मान से कम कर दिया जाए तो स्थायी धारित मोटर की गति पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा? मोटर की घूर्णन गति घट जाएगी। नेक्स्ट अब जो इसमें हम क्वेश्चन पढ़ेंगे वो Objective Type क्वेश्चन होंगे। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें, प्रेरित विद्युत वाहक बल की दिशा सदैव ऐसी होती है कि वह ऐसी धारा स्थापित करने का प्रयास करता है जो उस गति अथवा चुंबकीय पुंज परिवर्तन का विरोध करती है जिसके कारण विद्युत वाहक बल प्रेरित हो, हुआ है। तो ये कौन सा नियम है? इसमें फर्स्ट है ओम का नियम, सेकंड है लेंज का नियम, थर्ड है फेराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण नियम और फोर्थ है जूल का नियम। तो इसका आंसर क्या होगा? लेंज का नियम। जो ये नियम दिया हुआ है ये कौन सा नियम है? लेंज का नियम। सेकंड क्वेश्चन है इसमें, एकल फेज कैपेसिटर स्टार्ट छोटी मोटर में प्रयुक्त कैपेसिटर का मान होगा। जो single phase capacitor start motor है उसमें कैपेसिटर का मान क्या होगा? इसमें फर्स्ट है सैकड़ों फेरड, दसों फेरड, सौ माइक्रोफेरड से कम, या डी है इसमें सौ पिकोफेरड से कम। तो इसका आंसर होगा सौ माइक्रोफेरड से कम। सी इसका आंसर होगा सौ माइक्रोफेरड से कम। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, रिपल्सन मोटर की घूर्णन दिशा खाली स्थान परिवर्तित करके बदली जा सकती है। तो खाली स्थान में क्या आएगा? स्रोत संयोजन, स्टेटर संयोजन, रोटर कुंडलन संयोजन या ब्रश स्थिति। इसके अंदर आएगा ब्रश स्थिति। रिपल्सन मोटर की घूर्णन दिशा ब्रश स्थिति परिवर्तित करके बदली जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसी सिंगल फेज मोटर का प्रारंभिक घुमाव बल न्यूनतम होगा। इनमें से कौन सी मोटर का प्रारंभिक घुमाव बल न्यूनतम होगा? फर्स्ट है इसमें capacitor start, capacitor run motor, second है रिपल्सन इंडक्शन मोटर, थर्ड है शेडेड पोल मोटर और फोर्थ है यूनिवर्सल मोटर। तो इसका आंसर होगा शेडेड पोल मोटर। थर्ड वाला जो सी वाला ऑप्शन है वो इसका आंसर होगा shaded pole motor. Next question है इसमें, निम्नलिखित में से किस प्रकार का एकल फेज मोटर उत्तम पावर फैक्टर पर कार्य करता है? तो इसमें आंसर है universal motor, repulsion motor, capacitor start motor या कैपेसिटर रन मोटर। तो इसका आंसर होगा रिपल्सन मोटर, बी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, एक सचल विद्युत ब्लोअर में सामान्यतः किस प्रकार का मोटर प्रयोग किया जाता है? इसमें विकर्षण मोटर, सार्वत्रिक मोटर, धारित चाल मोटर या हिस्टेरेसिस मोटर। तो इसका आंसर होगा धारित्र चाल मोटर, सी इसका आंसर होगा धारित चाल मोटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, एक कला मोटर जिसकी घूर्णन दिशा का परिवर्तन संयोजन को बदलकर नहीं किया जा सकता कहलाती है। इसमें ऑप्शन है संधारित्र, प्रारंभ संधारित चाल मोटर, द्विसंधारित मोटर, प्रत्याकर्षण प्रेरण मोटर या सार्वत्रिक मोटर। इसमें आएगा प्रत्याकर्षण प्रेरण मोटर, सी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, छत के पंखों को एक समूह जीर्णोद्धार के दो बाद फिर से लगाया गया लगाए गए। इनमें से दो पंखों में डगमगाहट पाई गई। इस डगमगाहट के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कारण हो सकता है? यानी पंखा डगमगा रहा है, उसका क्या कारण हो सकता है? पंखे का घूर्णन बदल गया, पंखे की बियरिंग बदल गई, घूर्णन की स्थिति बदल गई या पंखे के फलक यानी ब्लेड बदल गए। तो इसका आंसर होगा ए, पंखे का घूर्णन बदल गया। ए इसका आंसर होगा पंखे का घूर्णन बदल गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, प्रतिकर्षण प्रवृत्ति स्टार्टर प्रेरण मोटर में मोटर चलाते समय ब्रश दिक परिवर्तन से उठेंगे या यांत्रिकता के जरिए लघु पथ होंगे?
दिक परिवर्तक से उठेंगे, यांत्रिकता से दिक परिवर्तक लघु पथ होगा, टर्मिनल्स लघु पतित होकर दिक परिवर्तक पर रहेंगे या दिक परिवर्तक पर रहेंगे या यांत्रिकता द्वारा प्रदा एसी प्रदाय से संयोजित होंगे। इसका आंसर होगा बी, दिक परिवर्तक से उठेंगे और यांत्रिकता से दिक परिवर्तक लघु पथ होगा, शॉर्ट सर्किट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, नियंत्रण परिपथ में विभिन्न प्रकार के रिले प्रयोग किए जाते हैं। यह नियंत्रण की आवश्यकताओं के अनुरूप पूर्व निर्धारित अवस्थाओं में प्रचलित होते हैं। कुछ रिले विलंबित समय पर प्रचलित होने में सक्षम होते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी समय विलंब रिले के रूप में प्रयुक्त होती है? इसमें ऑप्शन है रीड रिले, विद्युत चुंबकीय रिले, क्लेपर प्रकार की आर्मेचर रिले या तापीय रिले। तो इसका आंसर होगा तापीय रिले, थर्मल रिले। फोर्थ इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, शेडेड पोल मोटर की दक्षता कितने प्रतिशत तक होती है? तो इसका आंसर होगा बी, पाँच परसेंट से पैंतीस परसेंट तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनिवर्सल मोटर की बनावट खालिस्तान मोटर की भांति होती है। यूनिवर्सल मोटर की बनावट, इसका आंसर होगा डीसी सीरीज मोटर की भांति होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्लिप रिंग मोटर का पावर फैक्टर 0.8 से खाली स्थान तक होता है। स्लिप रिंग मोटर का पावर फैक्टर 0.8 से 0.9 तक होता है। ए इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, निम्नलिखित में से किस कैपेसिटर मोटर में सेंट्रीफ्यूगल स्विच का प्रयोग नहीं किया जाता? निम्नलिखित में से किस कैपेसिटर मोटर में सेंट्रीफ्यूगल स्विच का प्रयोग नहीं किया जाता? तो इसमें कौन सी मोटर में नहीं किया जाता? स्थायी कैपेसिटर मोटर, बी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टेपर मोटर का रोटर होता है। स्टेपर मोटर का रोटर कैसा होता है? बेलनाकार, बी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, कैपेसिटर स्टार्ट मोटर के घूमने की दिशा को खाली स्थान द्वारा रिवर्स किया जा सकता है। किसके द्वारा रिवर्स किया जा सकता है? सी इसका आंसर होगा। Capacitor motor, capacitor start motor के घूर्णन की दिशा को या तो मेन वाइंडिंग या ऑक्सिलरी वाइंडिंग के टर्मिनल के संयोजन को बदलकर रिवर्स किया जा सकता है। सी इसका आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिलक्टेंस मोटर में प्राय खालिस्तान ध्रुव होते हैं। रिलक्टेंस मोटर में कितने ध्रुव होंगे? डी इसका आंसर होगा छह ध्रुव होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस मोटर में घूर्णन दिशा परिवर्तन की कोई व्यवस्था नहीं होती है? तो इसका आंसर होगा ए, एकल phase slip ring induction motor में कोई व्यवस्था नहीं होती है, घूर्णन दिशा परिवर्तित की कोई व्यवस्था नहीं होती। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, रेल इंजन के लिए कितनी अश्वशक्ति तक यूनिवर्सल मोटर प्रयोग की जाती है? जो रेल का इंजन होता है उसमें कितनी अश्वशक्ति तक यूनिवर्सल मोटर प्रयोग की जाती है? इसमें सी आंसर होगा 2200 एचपी तक की मोटर प्रयोग की जाती है यूनिवर्सल मोटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, हिस्टेरेसिस मोटर का रोटर बनाया जाता है। हिस्टेरेसिस मोटर का रोटर कहीं से बनाया जा सकता है? अचुंबकीय पदार्थ से। सी इसका आंसर होगा अचुंबकीय पदार्थ से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घरेलू रेफ्रिजरेटर में निम्न में से कौन सा मोटर प्रयोग किया जाता है? जो घरेलू रेफ्रिजरेटर होती है उसमें कौन सी मोटर प्रयोग की जाती है? इसका आंसर होगा single phase induction motor. Next question है, निम्न में से कौन सा प्रतिवर्ती मोटर यानी रिवर्सिबल मोटर है? इनमें से कौन सी प्रतिवर्ती मोटर है? इसका आंसर होगा सी, ए व बी दोनों, यानी यूनिवर्सल मोटर भी है और capacitor start slip thread motor भी है। तो इसमें आंसर आएगा सी, ए और बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, यदि एक डीसी सीरीज मोटर को एसी सप्लाई से संयोजित कर दिया जाए तो वह क्या होगी? इसका आंसर होगा अत्यधिक स्पार्किंग भी करेगी। इसका आंसर ये सभी होंगे, उपरोक्त सभी। तो इसमें क्या होगा? अत्यधिक स्पार्किंग भी करेगी, अत्यधिक निम्न दक्षता प्रदान करेगी और निम्न पावर फैक्टर पर गति करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, कैपेसिटर स्टार्ट मोटर में कैपेसिटर खालिस्तान के श्रेणी क्रम में संयोजित किया जाता है। कैपेसिटर स्टार्ट कैपेसिटर मोटर में इसका आंसर होगा ए, स्टार्टिंग वाइंडिंग के श्रेणी क्रम में संयोजित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, शेडेड पोल मोटर में शेडिंग कोयल बनी होती है। शेडेड पोल मोटर में जो शेडेड कोयल कहीं की बनी होती है? इसका आंसर होगा कॉपर से।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टार्टर को स्विच ऑन ऑफ करने पर चुंबकीय कॉन्टैक्टर बहुत तेजी से कंपन करता है, इसका कारण हो सकता है। क्या कारण हो सकता है इसका? कम वोल्टेज एवं आर्मेचर कॉन्टैक्ट सतह पर धूल। इसका क्या कारण हो सकता है? डी इसका आंसर होगा। और इसका सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, एक छोटे कैपेसिटी इंडक्शन मोटर के लिए प्रयोग होने वाला स्टार्टर का प्रकार है, कौन सा प्रकार है? बी इसका आंसर होगा डीओएल स्टार्टर। और इसका लास्ट क्वेश्चन है ऑब्जेक्टिव टाइप का, shaded pole single phase motor में घूर्णन क्षेत्र खाली स्थान द्वारा उत्पन्न होती है। घूर्णन क्षेत्र शेडिंग रिंग, शेडिंग रिंग द्वारा उत्पन्न होती है। तो दोस्तों ये था इसके Objective type question. नेक्स्ट है इसमें दोस्तों सत्य व असत्य की जांच करना। इनमें जो दिए हुए हैं वो सही है या गलत, उसके बारे में बताना है हमको। तो इसमें फर्स्ट है, शेडेड पोल मोटर की घूर्णन दिशा परिवर्तित नहीं की जा सकती। इस कार्य के लिए दोहरे शेडेड पोल अथवा दोहरी सेलिएंट कुंडलन वाली मोटर बनाई जाती है। तो ये सही है गलत? ये बिल्कुल राइट है। सेकंड है इसमें यूनिवर्सल मोटर को बिना लोड लगाए भी लंबे समय तक चलाया जा सकता है। तो ये असत्य है। इसका आंसर क्या होगा? यूनिवर्सल मोटर को लोड रहित अवस्था में लंबे समय तक नहीं चलाया जाता। तो ये इसका असत्य होगा, गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें रिपल्सन मोटर, रिपल्सन मोटर की घूर्णन दिशा ब्रशों की स्थिति बदलकर परिवर्तित की जा सकती है और घूर्णन गति को शून्य से अधिकतम के बीच दोनों दिशाओं में परिवर्तित किया जा सकता है। ये बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है इसमें capacitor start capacitor run motor का प्रारंभिक घुमाव बल उसके रनिंग घुमाव बल का तीन गुना तक होता है। ये भी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है इसमें रिक्त स्थानों की पूर्ति। जो रिक्त स्थान दिए हुए हैं उनमें क्या क्या आएगा वो हमको बताना है। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें केवल एक कुंडलन युक्त एकल फेज इंडक्शन मोटर उपयुक्त स्रोत से संयोजित करने पर स्टार्ट, आगे खाली स्थान में आएगा, नहीं होगी, स्टार्ट नहीं होगी, स्टार्ट नहीं होगी।
सेकंड क्वेश्चन है इसमें, सेंट्रीफ्यूगल स्विच को खाली स्थान पर स्थापित किया जाता है। तो सेंट्रीफ्यूगल स्विच को एंड कवर, इसमें आएगा एंड कवर, एंड कवर पर स्थापित किया जाता है। थर्ड क्वेश्चन है इसमें, कैपेसिटर स्टार्ट इंडक्शन मोटर एकल फेज मोटर में कैपेसिटर को खाली स्थान के श्रेणी क्रम में संयोजित किया जाता है। तो इसमें आएगा स्टार्टिंग कुंडलन, स्टार्टिंग वाइंडिंग या स्टार्टिंग कुंडलन के श्रेणी क्रम में संयोजित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, छत के पंखों में खाली स्थान एकल फेज मोटर का प्रयोग किया जाता है। छत के जो पंखे होते हैं उनमें स्थायी कैपेसिटर मोटर एकल फेज मोटर का प्रयोग किया जाता है। स्थायी कैपेसिटर मोटर आएगा इसके खाली स्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, शेडेड पोल मोटर में प्रयुक्त शॉर्ट सर्किटेड ताम्र छल्ला खाली स्थान कहलाता है। तो ताम्र छल्ला शेडेड पोल कहलाता है। इसके आंसर में शेडेड पोल। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, अन्य एकल फेज मोटर की तुलना में शेडेड पोल मोटर का घुमाव बल खाली स्थान होता है। शेडेड पोल मोटर का घुमाव बल निम्न होता है, कम होता है। इसमें आएगा निम्न यानी कम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, capacitor start capacitor run motor एकल फेज मोटर की दक्षता कैपेसिटर स्टार्ट इंडक्शन मोटर एकल फेज मोटर की तुलना में उच्च होती है। इसका आंसर आएगा उच्च। तो दोस्तों ये था हमारा आज Single Phase Ac Motor के ऊपर एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन आंसर। नेक्स्ट हम थ्री फेज इंडक्शन मोटर के क्वेश्चन आंसर पढ़ेंगे अगले वीडियो में, और ऐसे ही वीडियो देखते रहें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें, और चैनल पर अगर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।